हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका MySirg.com के इस चैनल पे। मैं हूं आपका दोस्त इंस्ट्रक्टर Saurabh Shukla और आप लोग देख रहे हैं DSA यूजिंग Python की सीरीज। इसमें आज हम लोगों को देखना है असाइनमेंट नंबर 17 के सॉल्यूशन को। असाइनमेंट नंबर 17 था प्रायोरिटी क्यू के बारे में, जो कि हमें लिंक लिस्ट की मदद से करना है इंप्लीमेंट। आपने इसके पहले प्रायोरिटी क्यू को इंप्लीमेंट करके देखा है लिस्ट की मदद से। I hope आप लोग असाइनमेंट को प्रॉपरली अटेम्प्ट कर रहे होंगे और आपको तभी आज के वीडियो का फ़ायदा मिलेगा जब आपने इस असाइनमेंट को अच्छे से इंप्लीमेंट करके देखा होगा। इसके पहले हमने प्रायोरिटी क्यू की थ्योरी भी देखी है और उसके बाद अब आपको क्लियर हो चुका होगा कि प्रायोरिटी क्यू क्या है और कैसे इंप्लीमेंट करना है। लिस्ट के थ्रू हमने देख भी लिया, लेकिन आज हमको लिंक लिस्ट के थ्रू इसको इंप्लीमेंट करके देखना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं कैसे इसे लिंक लिस्ट के थ्रू हम लोग इंप्लीमेंट कर पाएंगे। सो बेसिकली ये, ये रहा असाइनमेंट नंबर 17 और असाइनमेंट 17 अब हमको करना रहेगा। तो सबसे पहले तो मुझे यहाँ पर बनाना रहेगा नोड, राइट। पहला, पहला जो है नोड बनाना है, नोड क्लास बनाना है जिसमें आइटम, प्रायोरिटी एंड नेक्स्ट, ये तीन चीज़ें होनी चाहिए। तो पहले तो मैं असाइनमेंट नंबर 17 के लिए एक फ़ाइल क्रिएट कर लेता हूँ। ये नई फाइल मैंने क्रिएट करी असाइन सेवनटीन डॉट पी वाई। ओके, अब यहाँ पर मुझे एक क्लास बनानी है नोड नाम की। यही पहला सवाल है, नोड नाम की क्लास बनानी है with instance member variables item, priority and next. तो ये कैसे बनेगा, यहाँ पर बहुत सिंपल है। आपको यहाँ पर एक नोड नाम की क्लास बनानी है जिसके अंदर आप लिखें सेल्फ डॉट, आपको आइटम रखना है। तो इस एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, ये मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, ये मुझे इनिट मेथड के अंदर करना चाहिए। डिफाइन इनिट, ओके, सेल्फ, और इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें आनी चाहिए। इसके अंदर एक तो आ जाना चाहिए आइटम जिसकी वैल्यू नन होगी बाय डिफ़ॉल्ट, प्रायोरिटी जिसकी वैल्यू भी शुरुआत में नन होगी, एंड, uh, नेक्स्ट, तो नेक्स्ट जिसकी वैल्यू भी शुरुआत में नन होगी। अब इसके अंदर क्रिएट करते हैं सेल्फ डॉट आइटम जिसकी वैल्यू होगी आइटम, सेल्फ डॉट प्रायोरिटी जिसकी वैल्यू होगी प्रायोरिटी, प्रायोरिटी, ठीक है। Then self dot next, इसमें होगा नेक्स्ट, ठीक है, क्योंकि नन ही आएगा बेसिकली। ओके, तो ये नोड तो हमारा बनके तैयार हो जाएगा इस क्लास की मदद से। अब हमें देखना है क्लास प्रायोरिटी क्यू। एक क्लास बनाने जा रहे हैं हम प्रायोरिटी क्यू नाम से।
आप लोगों ने असाइनमेंट ज़रूर कर लिया होगा। जो लोग नए हैं इस प्लेटफॉर्म पे, उन्होंने अगर ये असाइनमेंट अभी तक ट्राई नहीं किया है तो आप लोग इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक करिए, वहाँ पे आपको Playlist का भी लिंक मिलेगा और साथ ही इस कोर्स को ज्वाइन करने का भी लिंक मिलेगा। कोर्स को ज्वाइन करने का मतलब कोई फ़ीस नहीं है, लेकिन आपको डाउनलोड करने के लिए नोट्स मिल जाएंगे, आपको असाइनमेंट्स मिल जाएंगे, उनको आप देख पाओगे और उनको अटेम्प्ट कर पाओगे। तो प्रायोरिटी क्यू नाम से यहाँ पर मैंने एक क्लास बना ली है और इसके अंदर भी मुझे बनाना पड़ेगा इनिट मेथड, जैसा कि यहाँ लिखा है। सिंगली linked लिस्ट की मदद से हमको इंप्लीमेंट करना रहेगा। प्रोवाइड करो init method to create a start reference variable. Okay, तो यहाँ पर एक इनिट मेथड बनाते हैं, डिफाइन करते हैं init method, init oh init self self, और क्या चाहिए रहेगा, और कुछ भी नहीं चाहिए। तो यहाँ पे आप बना लीजिए एक स्टार्ट नाम का वेरिएबल जिसकी बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू नन रहेगी। साथ में एक और वेरिएबल बनाने को कहा जा रहा है विच इज़ आइटम काउंट, जो इस बात का हिसाब रखेगा कि अभी linked लिस्ट में कितने नोड्स हैं, यानी कि प्रायोरिटी क्यू में कितना डेटा है। तो लिखते हैं सेल्फ डॉट आइटम काउंट, इसकी बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू हम लोग रख रहे हैं ज़ीरो, ऐसा ही करने को बोला गया है, इनिशियली ज़ीरो। अच्छा, अब तीसरा सवाल देखिए, define a push method in priority queue class to insert new data with given priority. ठीक है, तो पुश मेथड हमको बनाना है, यही सबसे इंपॉर्टेंट मेथड है। डिफाइन करते हैं पुश मेथड। इसमें क्या-क्या चाहिए होगा, एक तो रहेगा सेल्फ, एक रहेगा डेटा और एक रहेगा प्रायोरिटी। इतनी चीज़ें हमें चाहिए। अब पुश के अंदर हमको क्या करना है, सबसे पहले तो नया नोड बनाना है। तो मैंने एक एन नाम का वेरिएबल बना लिया और इसमें नया नोड बना रहा हूँ, नोड। और नोड के अंदर हमें क्या-क्या चीज़ें पास करनी होती हैं, तो नोड के अंदर हमें सबसे पहले पास करना है डेटा, तो डेटा पहुंच जाएगा। और प्रायोरिटी नंबर भी हमें पास करना है, तो अगली चीज़ हमें पास करनी है प्रायोरिटी। तो इस तरीके से हम लोगों ने यहाँ पर प्रायोरिटी, क्या स्पेलिंग मिस्टेक कर रहा हूँ, ओके यस प्रायोरिटी, तो ये हम लोगों ने बना लिया है। अब क्योंकि नेक्स्ट की वैल्यू मैंने पास नहीं करी तो वो नन है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इस नोड की सिंगली linked लिस्ट में सही position according to the priority number पता करनी है और वहां पे इस नए नोड को इंसर्ट करना है। यहां पर भी linked लिस्ट जो है वो सॉर्टेड ऑर्डर में है according to the priority number. तो अब यहां पर मैं एक इफ कंडीशन लगाता हूं, चेक करता हूं, यदि सेल्फ डॉट स्टार्ट में नन नहीं है या प्रायोरिटी प्रायोरिटी छोटी है, जो नए, जो नोड हमें नया एलिमेंट रखना है उसकी प्रायोरिटी अगर छोटी है, self dot start dot priority से, ठीक है। तो हमें क्या करना है, ये जो नया नोड है, आ, नया नोड है, इसको, इसका जो नेक्स्ट है, जो अभी हमने नोड क्रिएट किया है, उसके नेक्स्ट में क्या असाइन हो जाना चाहिए, इसके नेक्स्ट में क्या असाइन हो जाना चाहिए, जो अभी पहला नोड है उसका रेफरेंस। तो इसका मतलब सेल्फ डॉट स्टार्ट, ठीक है। नए नोड के नेक्स्ट में जो नया नोड हम बना रहे हैं, आपने सिंगली linked list का प्रोग्राम बनाया ही हुआ है, तो आप शुरुआत में अगर जोड़ना चाहते हैं तो आपको ऐसे ही करना होगा, ठीक है। और शुरुआत में जोड़ने के लिए एक स्टेप और है, सेल्फ डॉट स्टार्ट, और इसमें नए नोड का रेफरेंस रखते हैं। तो ये हम कब कर रहे हैं, देखो एक तो ये हो सकता है कि लिस्ट एम्प्टी है, तो जो भी नया एलिमेंट आ रहा है, नया नोड बन रहा है, वो शुरुआत में ही जुड़ेगा। और यदि लिस्ट एम्प्टी नहीं भी है लेकिन priority of new element is lesser than the priority of the first element, तो भी आपको इसको शुरुआत में जोड़ना है। तो इसलिए मैंने ये कर दिया। अगर एल्स में जा रहे हो तो क्या हो सकता है भाई, एल्स में जा रहे हो इसका मतलब है कि या तो लिस्ट एम्प्टी नहीं है, ठीक है, लिस्ट एम्प्टी नहीं है एंड प्रायोरिटी नंबर भी छोटा नहीं है, तो इसका मतलब मुझे ट्रैवर्स करना पड़ेगा, आगे के नोड्स को देखना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर एक वेरिएबल और बनाता हूँ करंट नाम से या टेम्प नाम से, जैसे भी बना सकते हो, टेम्प बना लो, टेम्प, और इसके अंदर स्टार्ट यानी पहले वाले नोड का रेफरेंस रख दो, सेल्फ डॉट स्टार्ट। तो अभी टेम्प क्या कर रहा है, इस सिंगली linked list के पहले नोड को रेफर कर रहा है। अच्छा, अब मैं एक लूप लगाता हूं और देखता हूं टेम्प डॉट नेक्स्ट जब तक नन नहीं है, है ना, तब तक चलेगा। नॉट इक्वल टू नन भी लिख सकते हो और ऐसे भी छोड़ सकते हो कि नन मतलब भी फॉल्स हो जाएगा। सो, जब तक ये नन नहीं है एंड यानी टेम्प किसी ना किसी नोड को पॉइंट कर रहा है, ठीक, और टेम्प डॉट नेक्स्ट अगले वाले नोड की प्रायोरिटी, प्रायोरिटी छोटी या बराबर है नए नोड के प्रायोरिटी के। ये लूप तब तक चलता रहना चाहिए। मतलब नन आ जाएगा अगर टेम्प में या टेम्प के नेक्स्ट में नन आ जाएगा तो रोक देंगे हम लूप। और ये भी हो सकता है कि टेम्प के नेक्स्ट की प्रायोरिटी अगर बड़ी हो जाती है नए नोड की प्रायोरिटी से तो भी लूप को रुकना है, ठीक है। तो लूप कब तक चलता रहेगा? जब तक टेम्प के नेक्स्ट में नन नहीं है, टेम्प जिस नोड को पॉइंट कर रहा है उस वो आखिरी नोड नहीं है, तब तक ये लूप चलेगा। और प्रायोरिटी जो है छोटी है, नेक्स्ट नोड, टेम्प जिस नोड को पॉइंट कर रहा है उसके अगले नोड का प्रायोरिटी छोटा है नए नोड के प्रायोरिटी से, ठीक है। तो मैं बेसिकली सर्च कर रहा हूँ ना पोजीशन, तो मान लीजिए मेरे नए नोड की प्रायोरिटी नंबर फाइव है, तो मैं तब तक जाऊंगा जब तक मुझे फाइव से कम प्रायोरिटी वाले नोड मिलते जा रहे हैं। जैसे ही मुझे प्रायोरिटी ज़्यादा मिलती है, फाइव से ज़्यादा प्रायोरिटी मिल जाती है, जैसे सिक्स मिल गई है, तो मैं रुक जाऊंगा, ठीक है। इस समय टेम्प जिस नोड को पॉइंट कर रहा है उसके अगले नोड की प्रायोरिटी सिक्स है, ठीक है। तो टेम्प जिस नोड को पॉइंट कर रहा है उसके जस्ट बाद ही मुझे इस नए नोड को जोड़ना है, ठीक है। अभी ये भी ध्यान रखें कि टेम्प को भी आगे बढ़ाते जाना है, तो मैं लिखता हूँ टेम्प में असाइन करें टेम्प डॉट नेक्स्ट। इस तरीके से हम टेम्प की वैल्यू को आगे बढ़ाते जा रहे हैं। जब ये लूप एंड होगा तो टेम्प उस नोड को पॉइंट कर रहा है जिसके जस्ट बाद मुझे नया नोड जोड़ना है। तो मुझे क्या करना है, नए नोड के नेक्स्ट में, नए नोड के नेक्स्ट में असाइन कर देना। अब देखो नया नोड टेम्प के जस्ट बाद वाले नोड, टेम्प के जस्ट आगे जोड़ रहा है, टेम्प जिस नोड को पॉइंट कर रहा है उसके जस्ट आगे नया नोड जोड़ रहा है। तो नए नोड के नेक्स्ट में क्या आना चाहिए जो टेम्प के नेक्स्ट में, यस, तो लिखिए टेम्प डॉट नेक्स्ट। ओके, ये तो हो गया। अब टेम्प के नेक्स्ट में चेंजेस कर दो, टेम्प डॉट नेक्स्ट इसमें असाइन कर दो। मैं इसका डायग्राम इसलिए नहीं बना रहा हूँ क्योंकि आप सिंगली linked लिस्ट का प्रोग्राम ऑलरेडी देख चुके हैं, तो आपको वो पता है कि आफ्टर अ पर्टिकुलर नोड कैसे इंसर्शन करते हैं। तो I guess ये भी समझ में आ गया होगा और इस तरीके से हमारा पुश मेथड कंप्लीट हो गया। अगला क्या है, अगला हमें पॉप मेथड बनाना है जो कि हाईएस्ट प्रायोरिटी एलिमेंट को रिटर्न करेगा, यानी जो पहला नोड है उसी को रिटर्न करेगा क्योंकि उसकी प्रायोरिटी सबसे ज़्यादा है। और उसमें हो सकता है कि रेज करनी पड़ी एक्सेप्शन अगर लिस्ट एम्प्टी है तो। तो मुझे एम्प्टी लिस्ट के लिए भी फंक्शन है ना पांचवें सवाल में, उसको पहले बना लेते हैं। कैसे चेक करेंगे, डिफाइन कर रहा हूं is empty, is empty, ठीक है, मतलब एम्प्टी है ये मुझे चेक करना है। तो अगर स्टार्ट में नन होगा तो एम्प्टी है, तो self dot start equals to अगर नन है तो यस ये एम्प्टी है, एम्प्टी है तो रिटर्न करा दो इसको।
स्टार्ट में नन होगा तो ये ट्रू रिटर्न कर देगा। चलिए अब पॉप मेथड बना देता हूँ। पॉप मेथड बना रहा हूँ और पॉप मेथड के अंदर हमको क्या करना है, सेल्फ, बस एक ही चीज़ हमको पास करनी है। अब हम लोग देखते हैं कि कहीं ये एम्प्टी तो नहीं है। लिस्ट अगर एम्प्टी है तो उसमें से कुछ भी पॉप नहीं कर सकते, तो इफ लिखते हैं सेल्फ डॉट is empty. अगर ये कंडीशन ट्रू हो जाती है तो हमें रेज करनी पड़ेगी एक्सेप्शन इंडेक्स एरर, और इसमें हम मैसेज लिख देते हैं प्रायोरिटी क्यू इज एम्प्टी। ठीक है, अगर ऐसा नहीं है तो नीचे का कोड चलेगा, है ना, एल्स लिखने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली आप लिख सकते हो। तो मुझे क्या करना है, मुझे उस नोड को डिलीट भी करना है। ठीक है, डिलीट भी करना है। हम्म, तो नोड को बेसिकली हमें डिलीट करना है, लेकिन मैं अभी डेटा को कहीं रख लेता हूँ। सपोज करो मैंने रखा self dot start, start dot item, मतलब पहले नोड में जो डेटा रखा हुआ है वो मैंने डेटा वेरिएबल में रख लिया है, जिसको मैं बाद में रिटर्न करा दूंगा। और सेल्फ डॉट स्टार्ट में भी चेंजेस कर देता हूँ और इसमें लिख देते हैं self dot start dot next, मतलब अब दूसरा वाले नोड को पॉइंट करने लगा है। और रिटर्न करा देते हैं, रिटर्न करा, अच्छा नीचे लिखना है, रिटर्न करा दीजिए डेटा। क्लियर है? तो ये पॉप मेथड का काम भी हमारा कंप्लीट हो चुका है, इस एम्प्टी भी हम बना चुके हैं। अब अगला है, ओके, हमने एक आइटम काउंट भी तो बनाया था साइज के लिए, पर उसको इंक्रीमेंट नहीं कराया ना। हाँ, वो भी तो करना था, मतलब जब भी सक्सेसफुल इंसर्शन हो रहा है तो मुझे करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ सेल्फ, ये पुश करते वक्त self dot, self dot item count, इसमें एक का इंक्रीमेंट कर दिया। और इसी तरीके से जब मैं पॉप कर रहा हूँ तो मुझे डिक्रीमेंट भी करना है, तो यहाँ पर जब डेटा निकाल लिया है सक्सेसफुली तो डिक्रीमेंट करना है। तो मैं लिखता हूँ self dot item count minus assign one, तो एक से डिक्रीमेंट हो जाएगा। अगर एम्प्टी होगा तो डिक्रीमेंट नहीं होगा क्योंकि एक्सेप्शन रेज हो जाएगी। अब यहाँ पे साइज मेथड बना लेते हैं। साइज, इसको क्या करना है, आइटम काउंट की वैल्यू रिटर्न करनी है, आइटम काउंट, uh, सेल्फ डॉट, बस हो गया। ये हमारी क्लास बनके तैयार हो चुकी है। इसको एक बार टेस्ट कर लेते हैं। तो जैसे मैंने लिखा P sign priority queue, priority queue, और इसके बाद फिर इसमें डेटा रखना चाहता हूँ तो पी डॉट पुश, और इसमें कुछ डेटा रख लेता हूँ, जैसे मैंने पहले भी रखा हुआ था वैसे ही रख लेता हूँ मैं। मैंने रखा अमित। एक काम करें, पिछले क्लास में जो कोड लिखा था वही का वही कॉपी कर लेता हूँ मैं इस तरीके से।
ठीक है, सो ये पूरा डेटा मैंने रख लिया है, आउटपुट यही आना चाहिए, है ना। अगर यही आउटपुट आया तो बिल्कुल सही है। ये मैंने सेवनटीन्थ वाला रन कर दिया, आप देखिए सेम आउटपुट आ रहा है। यस, एग्जैक्टली सेम आउटपुट आ रहा है। दैट मीन्स हमारा कोड बिल्कुल सही है। जिसकी प्रायोरिटी नंबर छोटा है उसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है, तो वो पहले दिख रहा है। जैसे कि अंबिका की वन है तो वन मतलब सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी है। ठीक है, इस तरीके से ये पूरा अरेंज हो गया, परफेक्ट। तो यही था आज का हमारा प्रोग्राम। आई होप आपको समझ में आया होगा। और इसी के साथ हमने प्रायोरिटी क्यू को भी इंप्लीमेंट करना सीख लिया है। हालांकि प्रायोरिटी क्यू का एक और इंप्लीमेंटेशन होता है with the help of heap, पर हीप क्या है वो अभी हमने पढ़ा नहीं है, वो हम जैसे ही पढ़ लेंगे उसके बाद हम प्रायोरिटी क्यू को हीप से भी बनाएंगे। फिलहाल आपको अगर वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ आप इनको लाइक करिए, कमेंट देकर आप बताइए कि आपको ये वीडियोस कैसे लग रहे हैं और आप क्या और एक्सपेक्ट करते हैं इस चैनल पे। साथ ही अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी करें, शेयर भी करें अपने दोस्तों के बीच में, और भी लोगों को सब्सक्राइब करने के लिए बोलें। और रेगुलर आप क्लास अटेंड करें, साथ में आप असाइनमेंट्स ईमानदारी से ट्राई करें, आपको डेफिनेटली फ़ायदा होगा। आज के लिए इतना ही। Thank you, good bye.